असलाम अलेकूम कैसे हैं आप सब आज के इस टॉरियल में हम डिजिटल वर्कशीट्स या ओनलाइन असाइनमेंट्स बिनाना सीखेंगे इसके लिए हम इस टैप पर क्लिक करेंगे और यहां से हम आप्शन सेलेक्ट करेंगे यहां से हम प्लाइनक्प का ऑप्शन सेलेक्ट करेंगे यहां से हम प्लैटक का ऑप्शन सेलेक्ट करेंगे उसके बाद हम यहां से इनको थीम्स को close कर देंगे और इसको select करके हम यहां से delete करेंगे इसको हम यहां से delete और इसको भी यहां से select करके right click करेंगे उसको delete कर देंगे उसके बाद हम file menu में जाएंगे और यहां से हम option select करेंगे page setup और यहां पर हम option select करेंगे custom, यहां पर हम इसकी size देंगे 11 by 8.5 जो के एक A4 size paper की size होती है, उके इसके बाद apply कर देंगे हम, यह हमारे पास एक screen आगे, यह हमारी इसको एज़ हम template design करेंगे, जो यह वरकशीट हम बनाना चाहते हैं, assignment देना चाहते हैं, उसकी यहां पर हम एक template design करेंगे, तो मैं अभी आपको एक three letter words जो हमारा lesson है, उसके हवाले से एक worksheet बनाना मैं आपको सिखाता हूँ कैसे उसकी worksheet हम कैसे बना सकते हैं, जो इसके लिए सबसे पहले हम क्या करेंगे, insert में जाएंगे और table insert करेंगे, four by two का, two by four, two column and four rows, और इसको हम यहां पर पूरे page प इसकी size को हम set करेंगे, ठीक है जी, यहां पर इसको drag करके, इसकी page की size के हिसाप से मैं इसको set कर दिया, उसके बाद हम क्या करेंगे, यहां से border width इसको four कर देते हैं, और इसको color हम दे देते हैं ताकि यह easily नज़र आए, ठीक है जी हमारे पास यह four rows बन गई, और two columns बन गई, अब यहां पर हम इस जगा पर हम pictures लगाएंगे, और यहां पर हम बच्चों से words, इनके जो है beginning sound, जो beginning letter है, उसको type करने के लिए हम यहां पर setup करेंगे, तो इसके लिए हम क्या करेंगे, यहां पर हम insert picture, upload from computer, यहां पर different options है बस, तो हम use करेंगे, upload from computer, मैं पास computer में images मैंने download की हुई है, ठीक है, तो यहां पर जैसे end, ending sound words जो है, उसकी work sheet बना रहा हूँ, मेरे पास four pictures मैंने download करके रखे हुई है, let's say, यहां पर मैं कहता हूँ, यह picture ले आता हूँ है, इस picture को यहां ड्रैग करके यहां पर ले गया, इसको आप ड्रैग करके इसको set कर सकते हैं, आप मैं साइस के हिसाब से, ऐसे ही दुबारा से हम, जैसे चारो pictures हम यहां पर ड्रैग करके यहां पर ले आएंगे, जी, तो यह हमने चारो pictures यहां पर insert कर दी हैं, अब हम यहां पर text box लगाएंगे, जिसमें हम text type करेंगे, जो कि हम पहले से बच्चों को हम यहां देना चाते हैं, उसके लिए हम क्या करेंगे, text box को option यूज करेंगे, और यहां पर इसको आप ड्रैग करके इसे लगा लगाएंगे, इसके लिए हम text size हम यहां से select कर लेते हैं, let's say 36, इसको हम bold कर देते हैं, और underline कर देते हैं, ठीक है, यहां से हम alignment set कर सकते हैं, center line हो और यह हमारे पास left हो, ठीक है, तो अब यहां पर आप देखेंगे, यहां पर आप कुछ spaces देदें आप, और उसके बाद हम कहेंगे N, तो यहां पर हमने, इसको हम control C करेंगे, और फिर control V, हमारे पास यह एक और copy इसकी generate हो गई, इसको हम यहां पर, ऐसे ही दुबारा से इसको control V करेंगे, और इसको हमने यहां पर प्रेस कर दिया, अब यहां पर हमारे पास यह, हमने यहां पर एक template ready कर लिए, अच्छा इस template को बनाने का मकसद यह है, यह जँने टे pursue बनाई है, इसको हम जब upload करेंगे, तो बच्चे just, जो हमारी actual file होगी, असको update कर सकेंगे, यह हमारी basic file है, यह हमारी template है, जिसको बच्चे, यह हम नहीं चाहतें कर बच्चे इसको update करें, तो इसलिए हमने एक template बनाई है, अब आगे हम इसको क्या करेंगे, यह मने template बना ली, इसको हम करेंगे, file menu में जाएंगे और सबसे पहले हम इसको उससे पहले हम करते हैं, यहाँ पर इसको हम नाम दे देते हैं, थ्री लेटर वर्ड्स अब टेम्पलेट का देटी टेम्पलेट ठीक है जी हमने इसका नाम दे दिया है अब हम फाइल मैनिंग में जाएंगे और हम करेंगे डाउनलोड और हम आप्शन सेलेक्ट करेंगे जेपिग इमेज जैसे हमने ये जेपिग इमेज का आप्शन सेलेक्ट किया तो ये इमेज बर पास डाउनलोड में सेव हो जाएगी उके जी उसके बाद हम क्या करेंगे फाइल और न्यू और प्रेजेंटिशन इसमें भी दुबारा हम इसको यहां से सेलेक्ट करेंगे और इसको हम डिलीट करेंगे यह हमने डिलीट कर लिए इसको अब इसकी हम इसकी साइज जो है दुबारा से हम चेंड करेंगे पेज सेट अप और कस्टम और यहां से 11 बाई 8.5 ठीक है इसको अपलाए कि हमने अब हम एक्चुल वो वर्कशीट बना रहे हैं जो हमने बच्चों को देनी है यह ब्लैंक हमने सेट अप इसका कर लिया उसके बार हम करेंगे बैक्राउंड और चूज इमेज और यहां से हम अपलोड के लिए हम ब्राउज करेंगे और हमारी जो फाइल जो हमने बनाई थी तेंपलेट बनाई थी वो हमारी डाउनलोड में यह सेव है त्री लेटर वर्ड्स इसको हम उपन करेंगे और इसको अपलोड करेंगे और डन और अब यह ऐसा बैक्राउंड हमारे पास इस डाकुमेंट में आ गई है या इस वर्कशीट में आ गई है अब बच्चे इसको यहाँ पर अपडेट नहीं कर सकते यह जो एक्च्वल हमारी वर्कशीट है ऐसे समझे कि यह प्रिंटेड वर्कशीट बच्चे के पास चलेगी अब सिर्फ हमने बच्चे को आप्शन क्या देना है कि यहाँ पर बच्चा सिर्फ टाइप कर सके इस जगाँ पर तो उसके लिए हमने बहुत सिंपल सा है उसके लिए हम क्या करेंगे सिंपल हम यहाँ पर एक टेक्स बॉक्स का आप्शन सेलेक्ट करेंगे और यहाँ पर हम इसको सेट करेंगे इस टेक्स बॉक्स को हम यहाँ बर सेट कर देते हैं इस जगह बर ठीक है इसमें आप जो सेटिंग बच्चे के लिए रखना चाहते हैं लेट से 30 ही हमने रखनी है और इसको भी हमने बोल्ड रखना है और इसकी अलाइनमेंट हम राइट हो ताकि उसके साथ बिल्कुल मिलके हो जाए और इसको अगर आप बॉर्डर देना चाहते हैं बॉर्डर चाहते हैं कि इस बॉक्स का बॉर्डर वहां पर डिस्प्ले हो तो यह इसका बॉर्डर भी डिस्प्ले हो गया अब यहां पर बच्चे को किस तरह नज़र आएगा ऐसे ब्लैंक यहां पर नज़र आएगा तो इसको हम दुबारा से इसको कॉपी कंट्रोल सी और कंट्रोल भी करते हैं और यहां पर कंट्रोल सी और यहां पर चारो आप्शिन्स में हम तो अब ही हमारी वैक्शीट रेडी हो गई है इसको हम करेंगे सेव ठीक है जी यहां पर हम इसको नाम दे से देते हैं अन एंडिंग साउंड हो आप सिटे छो एक टीक है यह हमारी वरक्शीट चो है वह दन हो गई इसको हम कर देते हैं यहां से क्लोज यह भी हमारी टैंपलेट वाली इसको हम क्लोज कर देते हैं अब हम गूगल क्लास्रूम में इस वर्कशीट को बच्चों को एजा असाइनमेंट देनी है तो उसके लिए हम क्या करेंगे हम यहां पर क्लास में आगये केजी और इसमें क्लास वर्क तीक है अच्छ है यहां पर एक और चीज dedic की अबताूं कि क्याकित हैं हमारे पास फुक्शन है टॉपिक का तो इसमें हम क्लिक करेंगे और यहां बर हम अलग से एक topic create कर सकते हैं, three letter words assignments, ठीक है, हमने topic create कर दिया, जिसमें हम सिर्फ three letter words जो होगे, उनकी assignments उसको upload करेंगे, तो ये एक, इसमें heading create हो गई है, अच्छा, अब हमने इसको, जो हमने work sheet बनाई थी, उसको as assignment कैसे submit करना है, हम यहाँ पर assignment पर click करेंगे, यहाँ पर हम उसकी heading ज़े देते हैं, an ending sound worksheet, an ending sound worksheet, यहाँ पर हम message type कर देंगे, यहाँ पर open the given worksheet and type the beginning letter in the box, यह हमने set कर दिया, और यहाँ पर हम करेंगे add, एड में देखें, लास्ट टाइम में मैंने आपको सिखाया था, कि file कैसे upload करनी है, कोई भी आपने youtube का link कैसे देना है, अब हमारी जो file जो हमने बनाई है, वो हमारी save कहाँ पर है, वो google drive में save हुई है, तो यहाँ से हम क्लिक करेंगे google drive, जैसे google drive पर मैंने click किया, तो यह मेरे पास वो file है, जो मैंने set किये, यह हमारे पास template थी, जो उपने save की थी, और यह हमारे वो file है, इसको मैंने click किया, और add, और यह हम पर आगई, अच्छा, उसके बाद जो दूसरा बहुत important option है, वो यह है कि student can view file, यहाँ से अपने क्या करना है, student can edit file, और आपने इस में सेज्च जो select करना है, make a copy for each student, ताकि यह file की copy, यह हर एक student के लिए वहाँ पर generate हो जाए, और हर student, अपनी अपनी file में वो चीजें edit करेगा, ठीक है, तो आपने option कौन सा select करना है, make a copy for each student, इसको select किया, और उसके बाद आप यहाँ से, classes पे click करके, यह for, कौन कौन सी classes को आप यह assignment देना चाहते हैं, उन classes को check box अप लगा देंगे, तो उन classes के लिए वो assignment जेनरेट हो जाएंगी, ठीक है जी, यह मैंने केजी के लिए हो गया और nursery के लिए हो गया, मैंने दो classes मैंने select कर ली, और इसके points आप देना चाहते हैं, या नहीं देना चाहते हैं, मैं ungraded रखना चाहता हूँ, due date, के आप क्या कहते हैं, जो भी आपने data, मैं कहता हूँ, जी कल को यह बच्चे, due date इसकी कल की है, कल तक बच्चे इसको submit कर दें, ओके, यहां पर topic, topic के अंदर हमारे पास, जो हमने topics create किये हुए हैं, total हमारे पास, यह ना जरा रहे हैं, तो इसमें, जी तो इसमें तो इसमें आ जाते हैं, वो इसको हम कर देते हैं, assign, जैसे ही मैं assign पर click करेंगे, तो यह save होने के बाद, हमारे पास, classes में show रहना शूब हो जाएगी, जी, तो यह हमारे पास, kg के अंदर, classwork में, यह assignment हमारे पास, show हो रही है, and ending sound worksheet, और यह से ही आप stream में अगर जाएंगे, तो आपके पास, यह, show हो रही है, and ending sound, worksheet, ठीक है जी, तो बच्चा, इसको easily यहाँ पर, click करेगा और यह उसके पास, बच्चे के पास यह open हो जाएगी, open हो जाएगी, और बच्चा आप इसको, इस सारे में और कुछ नहीं कर सकता, just क्या करेगा यहाँ पर, type करके, इसका जो है, वो beginning sound, जो है, वो यहाँ पर type करेगा, और जैसे, यह automatic जो है, वो हमारे पास, उस बच्चे की, जिस बच्चे ने attempt किया होगा, उसके अकाउंट में, automatic हर पास, वहां पर शो हो रही होगी, I hope कि अब आप, digital assignments, और वरक्शीट्स, इजिली बना सकेंगे, इन्शाला नेक्स्ट वीडियो में, और different method, मैं आपको इसमें बताऊंगा, कि कैसे हम, और different method के जरीए, हम assignments बच्चों को दे सकते हैं, Until next lesson, Allah हाफिज.